दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं कि आपका अधार कार्ड आपके पैन कार्ड के साथ लिंक है या नहीं तो बहुत ही आसानी सा आप इसका पता कर सकते हैं इसके लिए आपको किसी भी ब्राउजर को ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है पैन अधार लिंक जैसी आप पैन अधार लिंक पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर इनकम टेक्स की ओफिशल वेबसाइट रिपर्जेक्ट हो जाएगी इस वेबसाइट का लिंक मैं आपको वीडियो की डिसक्रिप्चन में दे दूँगा आप वहां से डिरेक्ली रिडिरेक्ट हो सकते हैं तो यहाँ पर आपको सबसे पहले option पर यहाँ पर click करना है link अधार user manual पर जैसी आप इस पर click करेंगे तो आप इसकी official website पर यहाँ पर jump कर जाएंगे और यहाँ पर आपको home tab पर click करना है तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर दूसरे number पर एक option दिखाए देगा link अधार status आपको इस option पर click करना है इस option पर जैसे आप click करेंगे तो यहाँ पर आप से कुछ details आप से माँगेगा जैसे आपका pen card number और आपका अधार number तो यहाँ पर आपको अपना pen card number टाइप क click करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने इस तरीके की एक notification ओपन हो जाएगी जिसमें आपको बताया जाएगा कि आपका pen card आपके अधार card से link है या नहीं यहाँ पर देखें लिखावाई और pen number यह is already linked to given अधार number is this तो यानि कि यह message अगर आपको represent होता है तो इसका मतल तो यहाँ पर मैं दूसरा अधार card और pen card यहाँ पर type कर लेता हूँ pen card डालने के बाद यहाँ पर अधार number फिल कर देता हूँ और उसके बाद वापस से आपको इसी बटन पर फिर से click करना है यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने इस तरीके का message दिखाई देगा जिसमे पर click करने के बाद आप अधार card को pen card से link कर सकते हैं तो इसका process मैं आपको next video में बताऊंगा अगर आपको हमरे वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को like, comment, share जरू कीजेगा धन्यवाद